Hello guys, welcome back. और आज की जो ये वीडियो है, this is going to be, I don't know किस तरीके से रिस्पॉन्स आएगा, आ, क्या होने वाला है, और मैं उन, उन सब चीज़ों का एक अंदाज़ा है, मे बी बैकफायर हो सकता है, बहुत सारे हेट कमेंट आ सकते हैं, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं सच बता रहा हूँ, दिस इज़ ओनली बिकॉज कि भाई जैसे जब से मैंने ये व्हाट्सएप नंबर रिलीज़ किया है, I am getting so much of, मैं एक्चुअली इतना ज़्यादा कनेक्ट हुआ हूँ बच्चों से, और काफ़ी कुछ जो है पहले थोड़ा अंदाज़ा था, अब वो चीज़ बहुत क्लियरली समझ आ रही है कि बहुत सारा जो है गंध मच रहा है इस यूट्यूब के थ्रू। जी हाँ, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे ऐसे आ, दीदी भैयास, सो कॉल्ड दीदी भैयास, नॉट ऑल दी दीदी भैयास, तो ये चीज़ को भी आपको समझना एक बारीक लाइन है। Someone who is a very very good teacher, for example मैं बात करूं अगर आ, आ, मतलब एग्जाम्पल क्या ही मैं बताऊं, अब मैं आपको बता रहा हूं कि there are there are so many ऐसा, मतलब दसवीं से अभी ग्यारहवीं में पहुंचा, ग्यारहवीं में खुद की स्टडी में स्ट्रगल कर रहा है और दसवीं का मार्क्स जो है एनहांस करके बता रहा है, इसलिए ठीक है क्योंकि बच्चे जो है उनको अपने झांसे में लिया जा सके और थोड़े से व्यूज बटोरे जा सके, ठीक है। तो इस तरह की चीज जो है वो बहुत ज्यादा चल रही है यूट्यूब पे, और इससे सभी बच्चों को, टीचर्स को भी यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, जितने भी स्कूल टीचर्स हैं, जो भी टीचर्स देख रहे हैं, प्लीज अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को गाइड करें कि हाँ भाई एग्जैक्टली आपको पढ़ना कहाँ से है, मोटिवेशन क्या होता है। मोटिवेशन इज समवन जो आपके अंदर से आता है। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। आ, मैं ना बहुत बार मैंने सोचा कि यार जिम करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, उसके लिए मोटिवेशन बाहर से, मतलब वो काम नहीं होता जब तक आप अंदर से नहीं कर रहे होते हो अपने आप को तैयार। तो ये चीज़ तो बहुत क्लियर है, बट स्टिल ठीक है, कुछ सपोर्ट की ज़रूरत होती है, कुछ एक मेंटल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, कुछ गाइडेंस की ज़रूरत होती है, दैट इज एब्सोल्युटली अंडरस्टूड। पर मैं ये देख पा रहा हूँ कि ऐसे बहुत सारे जो क्रिएटर्स हैं वो आ गए हैं and they are they don't know teaching as well. पर मैं ये देख पा रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे ऐसे वाले लोग जो जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं है and they are teaching like कि भाई ये दस क्वेश्चन कर लो, पेपर में यही आएगा, मतलब kind of this things are done. और ये इस साल बहुत ज़्यादा हुआ है। मतलब मैंने कई बार सोचा इसके ऊपर वीडियो बनाऊं, इट वॉज थोड़ा सा लग रहा था यार पता नहीं किस तरीके से ये होंगे, हेट कमेंट्स एंड ऑल। अब फर्क नहीं पड़ता, लिटरली फर्क नहीं पड़ता, जिसको जो सोचना है जो बोलना है बिंदास बोल सकते हो, कमेंट बंद नहीं होने वाले यहाँ पर। एंड इंपॉर्टेंट ये है कि अभी जो बच्चे नाइन्थ में, टेंथ में या इलेवेंथ में अभी जो प्रवेश कर रहे हैं, उनको ये बात समझनी है कि क्या आपने जो, या जो बच्चे अभी टेंथ का एग्जाम दिए हैं, क्या आपने एग्जाम के समय जो वो दस पांच क्वेश्चन किए थे उन सो कॉल्ड Didi Bhaiya से, उनसे आपको आ, सारा ज्ञान मिला है, या वो स्कूल टीचर्स भी रिस्पॉन्सिबल हैं आपके अच्छे मार्क्स लाने में या आपके अच्छे एग्जाम के होने में, वो स्कूल टीचर्स का भी मेहनत है, उन कोचिंग, ऑफलाइन कोचिंग के भी हो सकता है जो लोग जा रहे हैं उनके टीचर्स का मेहनत है, ठीक है, या फिर ऐसे यूट्यूबर्स भी हैं या ऐसे यूट्यूब के टीचर्स भी हैं, नॉट यूट्यूबर्स, ठीक है, जिन्होंने आपको पूरे साल पढ़ाया, जिन्होंने आपको शुरुआत में जब व्यूज नहीं थे उस टाइम पे भी आपको कंटेंट दिया हुआ है, और वो कंटेंट जो एजुकेशनल कंटेंट था, ठीक है। और ये सो कॉल्ड Didi Bhaiya उस वक्त मोटिवेशन दे रहे थे, एंड में जब पता है कि अब सिर्फ एग्जाम का कुछ भी डाल दो चल जाएगा, उस वक्त उन्होंने पेपर में यही आएगा ऐसे करके हर चैप्टर के पांच पांच क्वेश्चन हार्डली कराए होंगे। एंड दिस इज सो, मतलब ये ऐसा दौर है I don't know जिसमें बोलना भी बहुत बहुत सोच समझ के बोलना पड़ता है। I am not worried about anyone, जिसको जो सोचना है। इसमें मैं uh, किसी को पिन पॉइंट नहीं कर रहा हूं, but I want everyone to be aware, चाहे बच्चा हो चाहे क्रिएटर हो, ठीक है। तुम अपनी हद समझना सीखो, तुमको कौन सी चीज करने आए हो उसी में रहो। अगर तुम मोटिवेशन दे रहे हो, ज्ञान दे रहे हो, that is absolutely okay, but अगर तुम घुसे इस कैटेगरी में जहां पे तुमको नहीं पता और तुम गलत पढ़ा रहे हो, गलत चीजें दे रहे हो, तो भाई सही नहीं होने वाला है। और अब आवाज उठेगी, ठीक है। मैं चाहता हूं उन सभी क्रिएटर से जो इस चीज को समझ रहे हैं, वो बहुत सारे ऐसे बड़े क्रिएटर्स हैं नाइन टेंथ कैटेगरी के जिन्होंने मेरे से पर्सनली फोन पे इस बारे में बात की थी, कई बार बातें हुई है, but they never touch this topic, क्योंकि पता है कि बहुत हॉट टॉपिक है भाई, यहाँ पर गड़बड़ हो सकती है। I don't mind, मैंने फिर बोल दिया, ठीक है। There are lot of good teachers, मतलब मैं अगर नाम लेना चाहूँ, दिगराज सर हैं, आशु सर हैं, फिजिक्स वाला के कई सारे टीचर्स हैं, ठीक है, वेदांतु के अपने Abhishek sir and lot of other teachers, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं। मैं with all due respect, they are they are doing so good, so well, and they are hardcore teachers. तो अगर एजुकेशन कंटेंट पढ़ रहे हैं उनसे पढ़ना इज अ फैंटास्टिक आइडिया, ठीक है, और वो आपको गाइड भी करेंगे तो वो उस, उस तरीके से गाइड करेंगे। But when you are talking about ये जो दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं से निकले हुए अभी जो आ, बच्चे हैं, एंड उनको आप अपना आइडल मान लेते हो, अपना भगवान मान लेते हो, और कहीं पे मतलब कुछ नहीं, अंधभक्ति अगर दिख रही है, दैट इज वेरी रॉन्ग, ठीक है। तो मैं ये चाहूंगा कि सबसे पहले वो बच्चे जिनका मैसेज आया था, मैं आपको बस इतना बताना चाहूंगा, दे वर लाइक कि सर मेरा ये ये जो एग्जाम है ना बहुत खराब गया क्योंकि मैंने इन दीदी इन भैया से पढ़ा। सो, Didi Bhaiya से पढ़ना कोई बुराई बात नहीं। अगर मैं बात करूं जैसे संस्कृति अपने आयुष सर हैं, मतलब ही मतलब उनका एज जो है वो दीदी भैया वाला ही एज है, ठीक है, लेकिन ही इज हार्डकोर टीचर, वो आपको समझ में आ जाता है टीचिंग देख के। तो सबसे अच्छा जज जो है ना इस टीचिंग के बारे में वो स्टूडेंट ही होता है। तो as a student you also understand कि हाँ भाई इनके कंसेप्ट में ये फ्लॉलेस है, समझ में आ जाता है वो चीज, ठीक है, वो जेन्युइननेस समझ में आ जाती है। तो विथ दिस इज ऑल जो मेरे को बोलना था। और विथ ऑल रिस्पेक्ट, जिनको भी हेट कमेंट करना है कोई दिक्कत नहीं है, विथ ऑल रिस्पेक्ट इसको समझना, सारे बच्चों को कह रहा हूं, सारे टीचर्स को भी कह रहा हूं, अपने बच्चों को सही से गाइड कर सकते हैं। एंड ऐसे दीदी भैया जो मतलब सिर्फ एक नकाब लेके आए हैं एंड they पीछे कुछ और चल रहा है, ठीक है, तो भाई थोड़ा सा सावधान हो जाओ। इस साल जो है ताकत लगने वाली है, और भी क्रिएटर्स हैं, they are coming up with their videos. तो ओके गाइस, सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye, see you. और अपने प्रतिक्रियाएं जो है, रिएक्शन जो है नीचे जरूर बताना। बाय।